श्रीमत भगवत गीता के पहले अध्याय का महात्म्या श्री पार्वती जी ने कहा भगवन आप सब तत्वों के ग्याता हैं आपकी कृपा से मुझे श्री विश्णु संबंधी नाना प्रकार के धर्म सुनने को मिले जो समस्त लोग का उधार करने वाले हैं देवेश अब मैं गीता का महात्मे सुनना चाहती हूँ जिसका श्रमण करने से श्री हरी में भक्ती बढ़ती है महादेव जी बोले जिनका सिरी विग्र है अलसी के फूल के भाती स्यावण का है पक्षिराजगरों ही जिनके वाहन है जो अपनी महिमा से कभी चुत नहीं होते तथा सेसनाग की सैयाँ पर सैयन करते हैं उन भगवान महा विष्णों की हम उपासना करते हैं एक समय की बात है मुर्दैत के नासक भगवान विष्णों सेसनाग के रमणी अहसन पर सुख पूरवक विराजमान थे उस समय समस्त लोकों को आनंद देने वाली भगवती लस्मी ने आदर पूरवक प्रस्न किया भगवन आप संपून जगत का पालन करते हुए भी अपने एश्वर्य के प्रती उदासीन से होकर जो इस ख्षीर सागर में नीन ले रहे हैं इसका क्या कारण है समोखी मैं नीन नहीं लेता हूँ अभी तो तट्व का अनुसरन करने वाली अंतर दरेश्ट्य के द्वारा अपने ही महेश्वर्य तेज का साक्षात कार कर रहा हूँ देवी ये वही तेज है जिसका योगी पुरुष कुसागर बुद्धी के द्वारा अपने अंतह करण में दर्सं करते हैं तथा जिसमें मिमानसक विद्वान विदू का सार तत्व निश्चित करते हैं वे महेश्वर्तेज एक अजर प्रिकास्वरूप आत्मारूप रोगसोकसी रहित अखंड आनंद का पुंज निश्पंद तथा द्वैत रहित है इस जगत का जीवन उसी के अधीन है मैं उसी का अनुभव करता हूँ देवेश्वरी यही कारण है कि मैं तुम्हें नींद लेता सा प्रतीत हो रहा हूँ रिशिकेश आप ही योगी पुरुषों के धे हैं आपके अतिरिक्त भी कोई ध्यान करने योग्यतत्व है यह जानकर मुझे बड़ा कौतुहल हो रहा है इस चराचर जगत की स्रिष्टी और संघार करने वाले स्वयम आप ही हैं आप सर्व समर्थ हैं इस प्रकार की स्थिती में होकर भी यदि आप उस परम तत्तु से भिन हैं तो मुझे उसका बोध कराईए प्रिये आत्मा का स्वरूप द्वैत और एद्वैत से पिर्थक भाव और अभाव से मुक्त तथा आदी और अनंत से रहित है सुद्ध ज्यान के प्रिकास से उपलब्द होने वाला तथा परमानंद होने के कारण एक मात्र सुन्दर है वही मेरा इस्वर ये रूप है आत्मा का एकत ही सब के द्वारा जानने योग है गीता सास्त में इसी का प्रितिपादन हुआ है अमित्य जस्वी भगवान विश्नों के ये वचन सुनकर लजमी तेवी ने संग का उपस्तित करते हुए कहा भगवन यदि आपका स्वेरोब स्वेम पर्मानन्द में और मनवानी के पहुंच के बाहर है तो गीता कैसे उसका बोध कराती है मेरे संदेह का आप निवारन कीजिए संदरी सनो मैं गीता में अपनी इस्थिति का वरणन करता हूँ करम सहे पांच अध्यायों को तुम पांच मुख जानो दस अध्यायों को तस भुजाई समझो तथा एक अध्याय को उदर और दो अध्यायों को चरण कमल जानो इस परकार ये अठारे अध्यायों की वानी मैं इस्वर ये मूर्ती ही समझनी चाहिए ये ज्ञान मात्र से ही महान पातकों का नास करने वाली है जो तम बुद्धि वाला पुरुस गीता के एक या आधे अध्याय का अथवा एक आधे या चौथाई इसलोक का भी पिर्ती दिन अभ्यास करता है वह सुशर्मा के समान मुक्तो जाता है देव, सुशर्मा कौन था? किस चाती का था? और किस कारण से उसके मृत्यों हुई? प्रिये, सुशर्मा बड़ी खोटी बुद्धी का मनिस्थ था पापियों का तो वह स्रोमनी ही था उसका जनम, वैदि ज्यान से सुन्य एवं कुरूरता पूर्ण कर्म करने वाले ब्राहम मनों के कुल में हुआ था वह नय ध्यान करता था, नय जब नय होम करता था, नय अथितियों का सतकार वह लंपट होने की कारण सदा विश्यों के सिवन में ही आ सकत रहता था हल जोतता और पत्ते बेचकर जीवी का चलाता था उसे मदिरा पीने का व्यसन था, तथा वह मांस भी खाया करता था इस प्रिकार उसने अपने जीवन का धीर्ग काल व्यतीत कर दिया एक दिन मूंड बुद्धी सुसरमा पत्ते लाने के लिए किसी रिसी की वाठिका में घूम रहा था इसी बीच में काल रूप धारी काले सापने उसे डस लिया सुसरमा की मिरत्यू हो गई तदंतर वह अनेक नरकों में जा वहां की यातनाई भोग कर मेरत्यू लोक में लोट आया और वहां बोज ढोने वाला बैल हुआ उस समय किसी पंगू ने अपने जीवन को आराम से व्यतीत कनने के लिए उसे खरीद लिया बैल ने अपने पेट पर पंगू का भार ढोते हुए बड़े कश्ट में साथ आठ वर्स बिताए एक दिन पंगू ने किसी उंचे इस्तान पर बहुत देर तक बड़ी तेजी के साथ उस बैल को घुमाया इससे वह ठक कर बड़े बेग से प्रत्वी पर जा गिरा और मुर्चित हो गया उस समय वहां कौतु हल वस आकरश्ट हो बहुत से लोग एकत्रित हो गई उस जन समुदाई में किसी पुर्ण्यात्मा व्यक्ति ने उस बैल का कल्यान करने के लिए उसे अपने पुर्ण्य का दान किया तथ पसचात कुछ दूसरे लोगों ने भी अपने अपने पुर्ण्यों को याद करके उन्हें उसके लिए दान दिया उस भीड में एक वैश्या भी खड़ी थी उसे अपने पूर्ण का पता नहीं था तो भी उसने लोगों की देखा देखी उस बैल के लिए कुस्तियाग किया तदंतर यमराज की दूत उस मरे हुई प्राणी को पहले यमपूरी ले गई वहाँ पर विचार करा कि ये वैश्या की दियो हे पूर्ण से पूर्णवान हो गया है उसे छोड़ दिया गया फिर वह भूलोक में आकर उत्तमकुल और सील वाले ब्राह्मनों के घर में उत्पन हुआ उस समय भी उसे अपने पूरु जनम की बातों का इस्मरण बना रहा बहुत दिनों के बाद अपने ग्यान को दूर करने वाले कल्यान तत्व का जिग्या सू होकर वह उस वैश्या के पास गया और उसके दान की बात बतलाते हुए उसने पूछा तुमने कौन से पूर्णे का दान किया था वैश्या ने उत्तर दिया वह पिंजरे में बैठा हुआ तोता पिड़ते दिन कुछ पढ़ता है उससे मेरा अंतह का रण पवित्र हुग गया उसी का पूर्ण मैंने तुम्हारे लिए दान किया था इसके बाद उन दोनों ने तोते से पूछा तब उस तोते ने अपने पूर्ण जनम का इस्वरण करके प्राचीन इतिहास कहना अहरंब किया तोता बोलता है पूर्ण जनम में मैं विद्वान होकर वी विद्वता के अभिमान में मोहित रहता था मेरा रागद्वेस इतना बढ़ गया कि मैं गुर्वान विद्वानों के पिरते भी इर्शा भाव रखने लगा फिर समयनों सार मेरी मिरत्व हो गई और मैं अनेकों घ्रनित लोकों में भटकता फिरा उसके बाद इस लोक में आया सद्गुरु की अत्यांत निंदा करने के कारण तोती की कुल में मेरा चनम हुआ पापी होने के कारण छोटी अवस्था में ही मेरा माता पिता से वियोग हो गया एक दिन मैं ग्रीश मिरतु में तपे हुए मार्ग पर पड़ा था वहां से कुस स्रेष्ट मुनी मुझे उठा लाए और महात्माओं के आस्रे में आस्रम के भीतर एक पिंजरे में उन्होंने मुझे डाल दिया वही मुझे पढ़ाया गया रिश्यो के बालक बड़े आदर के साथ गीता के पिर्थम अध्याय की आवर्ती करते थे उन्ही से सुनकर मैं भी बारम बार पाठ करने लगा इसी बीच में एक चूरी करने वाले बहीलिये ने मुझे वहां से चुरा लिया तत पस्चात इस धीवी ने मुझे खरीद लिया यही मेरा विरतान्त है जिसे मैंने आप लोगों को बता दिया है पूर्व काल में मैंने इस पिर्थम अध्याय का अभ्यास किया था जिससे मैंने अपने पापों को दूर किया है फिर उसी से इस वैसा का भी अंतय करन सुद्ध हुआ है और उसी के पूर्ण से ये द्विस्टेश सुस्रमा भी पाप मुक्त हुए है इस पिरकार परस पर वार्था लाप और गीता के पिर्थम अध्याय के माहत्मी की पिरसंसा करके वे तीनों निरंतर अपने अपने घर पर गीता का अभ्यास करने लगे फिर ज्यान प्राप्त करके वे मुक्त हो गए इसलिए जो कीता के पिर्थम अध्याय को पड़ता है, सुनता है तथा अभ्यास करता है, उसे इस भवसागर को पार करने में कोई कठिनाई नहीं होती के पिर्चоп किनान नहीं होती अर्ट।